हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
हेलो व्यूअर्स, आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे COVID-19 Startup Assistance Scheme के बारे में। आपने देखा कि पिछले कुछ महीनों में किस तरह से micro, स्मॉल और medium इंडस्ट्रीज़ बहुत बुरी तरह से इम्पैक्ट हुई हैं ये कोरोना वायरस के चलते, इस लॉकडाउन की वजह से। कई कंपनीज बंद हो चुकी हैं और कई कंपनीज ऐसी हैं जो किसी भी वक्त बंद हो सकती हैं, क्योंकि इनके पास working capital liquidity है नहीं खुद को सस्टेन करने के लिए। इसकी वजह से गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी नीतियां अपनाई हैं और, अ, बैंक्स, वो चाहे, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो, प्राइवेट सेक्टर हो या फिर एन बी एफ सीज हो, इन लोगों ने कुछ ना कुछ, अ, स्कीम्स के ज़रिए MSMEs की मदद करने की कोशिश की है कि वो कुछ फंड इन्फ्यूज़ कर सकें। इसी के चलते Small Industries Development Bank of India SIDBI ने ये COVID-19 Startup Assistance Scheme launch की है ताकि वो आपको working capital और liquidity दे सके, ताकि आप आगे आने वाले कुछ महीनों में अपने आप को सस्टेन करें और अपना कारोबार जारी रखें। हम बात करते हैं ये स्कीम के लिए कौन एलिजिबल है। अगर आप SIDBI के वेबसाइट पर जाएंगे W W W dot SIDBI dot in, तो वहाँ उनके वेबसाइट, वेबसाइट पर होम पेज के नीचे लेफ्ट साइड आपको मिलेगा अनाउंसमेंट्स वाला पेज। उसमें अगर आप जाएं तो थर्ड स्लाइड आपको मिलेगी COVID-19 Startup Assistance Scheme की डिटेल्स के बारे में। यहाँ अगर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको मिलेंगे तीन, अ, लिंक्स। पहला तो आपको स्कीम डिटेल्स, दूसरा आपको मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म और, अ, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स की चेकलिस्ट, और तीसरा मिलेगा सेल्फ असेसमेंट टूल। इसमें सेल्फ असेसमेंट टूल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेल्फ असेसमेंट टूल में तेरह सवाल है जो अगर आप जिनका जवाब देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि पहले क्या आप इस स्कीम में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है या नहीं। अगर है तो क्या आप सारी रिक्वायरमेंट से कॉम्प्लाई करते हो, और करते हो तो किस हद तक करते हो, ये सब पता चल जाएगा और वहीं आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको ये फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा या नहीं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए सेल्फ असेसमेंट टूल पर। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। पहले तो सारे MSMEs eligible हैं इस स्कीम में अप्लाई करने के लिए। अगर आप MSMEs की, अ, बाइफर्केशन क्लासिफिकेशन को समझना चाहते हैं तो ये टेबल को आप देखिए लेफ्ट साइड, इसको क्लासिफाई किया गया है प्राइमरीली मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करें तो वो बिजनेसेस जिसमें पच्चीस लाख रुपए तक इन्वेस्ट किए गए हैं वो micro कहलाते हैं। वो बिजनेसेस जो पच्चीस लाख से लेकर पाँच करोड़ तक जिन्होंने इन्वेस्ट किया है वो कहलाते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। और वो बिजनेसेस जिन्होंने पाँच करोड़ से लेकर दस करोड़ तक इन्वेस्ट किया है वो कहलाते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज।
सिमिलरली आप देखें सर्विस इंडस्ट्री में जो बिजनेसेस 10 लाख तक इन्वेस्ट किए हैं वो कहलाते हैं micro इंडस्ट्रीज। जिन्होंने 10 लाख से लेकर 2 करोड़ तक इन्वेस्ट किया है वो कहलाते हैं स्मॉल स्केल, और जिन्होंने 2 करोड़ से लेकर 5 करोड़ तक इन्वेस्ट किया है वो कहलाते हैं मीडियम साइज इंडस्ट्रीज। तो ये क्लासिफिकेशन है MSME इसकी। अब ये जो स्टार्टअप्स पिछले 10 साल में वजूद में आए हैं, जिन्होंने इंसेप्शन हुआ है पिछले 10 साल में, जिसे गवर्नमेंट ऑफ India डिफाइन करती है as a startup. Government of India किसे डिफाइन करती है स्टार्टअप? उन ऑर्गेनाइजेशंस, कंपनीज को जो पिछले 10 साल में वजूद में आए हैं, इंसेप्शन इनका पिछले 10 साल में हुआ है, और जो पिछले 10 साल में किसी भी फाइनेंशियल ईयर में 100 करोड़ से ज़्यादा बिजनेस नहीं किए हों, वो कहलाते हैं स्टार्टअप्स। तो ये भी एलिजिबल है, अगर आप इनमें फॉल होते हैं तो आप एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। बाकी की कुछ और शर्तें हैं, लेकिन और 2-3 इंपॉर्टेंट शर्तें मैं आपको बता देता हूं। अगर आप उन शर्तों को पूरा कर पाते हैं तो बाकी शर्तें I am sure आप डेफिनेटली उससे कॉम्प्लाई कर पाएंगे। तो जो नेक्स्ट दूसरी शर्त, तीसरी शर्त ये है कि आपके स्टार्टअप में कम से कम 50 एम्प्लॉयज़ होने चाहिए। अगर 50 नहीं है, थोड़े से कम है तो चलेगा, लेकिन आपको ज़रा अपने बिजनेस को एक्सप्लेन करना होगा और एम्प्लॉय स्ट्रेंथ को एप्लीकेशन में जस्टिफाई करना होगा। चौथी बात, आपने किस तरह स्मार्टली इस लॉकडाउन के दौरान भी कुछ ना कुछ innovative तरीकों की वो अपनाकर अपने आप को सस्टेन कर पाए हैं पिछले 2-3 महीने में, ये बताना होगा, ये बहुत ज़रूरी है। और आपको ये भी प्रोजेक्शंस देने होंगे कि अगर आपको ये liquidity, ये working capital दिया जाए तो आप किस तरह अपने आप को सस्टेन कर पाते हैं आने वाले कुछ महीनों में। तो ये मेजर शर्तें हैं। अब आपको फंड्स, जो आपका working capital है वो एक साथ दे दिया जाएगा, साथ में इकट्ठा, या फिर पीरियोडिकली डिसबर्स किया जाएगा डिपेंडिंग अपॉन your requirement, आपके रिक्वायरमेंट के मुताबिक। इसका जो इंटरेस्ट रेट होगा वो 10.5% होगा और ये आपको 3 साल तक के पीरियड में आप इस loan को चुका सकते हैं। मैक्सिमम 2 करोड़ रुपए तक आपको इस, इस स्कीम के तहत मिल सकते हैं। तो ये बहुत ही काम की स्कीम है एंड मैं चाहूँगा कि आप इसका पूरा फ़ायदा उठाएं। और डॉक्यूमेंटेशन भी बहुत आसान है, सब कुछ डिजिटलाइज्ड ऑनलाइन हो जाएगा और आपके साथ इंटरव्यू भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगा। आपको SIDBI की किसी भी ऑफिस को विजिट करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो मैं चाहूँगा कि आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठाएं और अगर आपको इसमें डॉक्यूमेंटेशन में या फिर इसके प्रोसेस में Assistance की ज़रूरत है तो आप मुझे बताएं। मेरे पास चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और फाइनेंशियल एनालिस्ट की टीम है जो आपकी इस प्रोसेस में सहायता कर सकती है। आपको बस करना इतना है कि मेरे वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपना नाम और फ़ोन नंबर देना है और मुझे बताइए कि आपको Assistance की ज़रूरत है। मेरी टीम आपको कांटेक्ट करेगी और हम डिस्कस करेंगे आपके साथ कि किस तरह हम आपको इस loan अवेल करने में आपकी मदद कर सकते हैं। तो फ़ौरन अप्लाई कीजिए स्कीम के लिए, देर मत कीजिए। और जो SIDBI की वेबसाइट का लिंक है वो भी मैंने अपने वीडियो के नीचे गए दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक कीजिए और वो सीधा आपको लैंड करेगा SIDBI की वेबसाइट पर। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इस वीडियो आपको आप अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और अपने सर्कल्स में हर एक के पास आप इसको पहुंचा दीजिए, इसे शेयर करिए ताकि हर बिजनेसमैन को ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि SIDBI ने एक बेहतरीन स्कीम लॉन्च की है उनकी मदद के लिए, ये फंड इन्फ्यूजन के लिए, ताकि वो भी इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सके। अगर सही इन्फॉर्मेशन सही जगह पहुंचेगी और सही वक्त पर इसका इस्तेमाल कर लिया जाएगा तो हर एक को इसका फ़ायदा होगा। अगर आप मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मेरे नेक्स्ट एपिसोड तक के लिए गुड बाय।